आइए एक मिनट में समझते हैं कि ट्रेन का ब्रेकिंग सिस्टम काम कैसे करता है। ट्रेन के ब्रेकिंग सिस्टम में ये तीन कंपोनेंट अहम भूमिका निभाता है। ब्रेक सिलेंडर, ब्रेक कंट्रोलर यानी ब्रेक पैड और तीसरा है प्रेशर पाइप। सीधे शब्दों में कहें तो इस पूरे सिस्टम को एयर ब्रेक्स कहा जाता है। तो ट्रेन चलाने के लिए जब ब्रेक पैड को दबाया जाता है तो कंप्रेशर सिलेंडर से प्रेशर पाइप में पांच किलो प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर के हिसाब से हवा भरी जाती है और यही प्रेशर पाइप ट्रेन के हर पहिए से जुड़ा रहता है, जिससे आगे जुड़े रहते हैं ब्रेक शू। तो पाइप में प्रेशर बढ़ने से ब्रेक शू ट्रेन व्हील से अलग हो जाता है और ट्रेन चलने लगती है। वहीं ट्रेन को रोकने के लिए प्रेशर को पाइप से रिलीज कर दिया जाता है और प्रेशर कम होते ही ब्रेक पैड ट्रेन व्हील में फ्रिक्शन की वजह से चिपक जाता है और ब्रेक लग जाती है।